Hello friends, welcome to my channel. आप देख रहे हैं Gul stitching. तो आज की इस वीडियो में मैं एक Sleeves Design आपके साथ शेयर करूंगी। कुर्ती में हमारा रेशम वर्क हुआ हुआ है, दामन पर ये बॉर्डर पट्टी ही दी है जो कि रेशम वर्क इस पर हुआ हुआ है। तो इससे मैच करते हुए हम Sleeves Design करेंगे। तो उससे मैचिंग के लिए हमने ये चार नलके लिए हैं, इसी से हम डिज़ाइनिंग करेंगे। और स्लीव्स के पीछे हम पेस्ट करेंगे पेपर पेस्टिंग। तो पेपर पेस्टिंग को हम स्लीव्स की रॉन्ग साइड पर पेस्ट कर लेंगे हाफ इंच कपड़ा छोड़ने के बाद। और जब हम पेस्ट करते हैं तो हमारे आयरन का टेम्परेचर लो होना चाहिए, यानी मीडियम लो होना चाहिए। अगर आयरन का टेम्परेचर हाई रहेगा तो हमारे कपड़े पर रिंकल्स आ जाते हैं। और यहाँ पर जो हाफ इंच कपड़ा हमने छोड़ा था इसको हम इस तरह से फोल्ड कर लेंगे। यहाँ पर एक क्रीज लाइन बना लेंगे। और पलटे के लिए हमने ये ढाई इंच चौड़ा कपड़ा लिया है और इसको एक साइड से लगभग हाफ इंच इस तरह से हम आयरन से फोल्ड कर लेंगे। ट्रायंगल बनाने के लिए हमने ये चौकोर कपड़ा कट किया है, ये इसकी चौड़ाई लगभग दो इंच है दोनों साइड से। और इसको इस तरह से हम फोल्ड करेंगे आयरन से। तो ये फोल्ड होने के बाद भी हमारे ट्रायंगल खुल जाते हैं। तो इसको हम पेस्ट करेंगे। इसको पेस्ट करने के लिए हम यूज़ करेंगे यहाँ पर फैब्रिक ग्लू। इसको बस हमें थोड़ा हल्का हल्का सा लगाना है और जब हम फिर से आयरन करेंगे तो ये अच्छे से पेस्ट हो जाता है। तो इसी तरह से हमने ये बाकी ट्रायंगल भी बना लिए हैं। तो ये जो फैब्रिक ग्लू है ये जहाँ पर हमारा स्टिचिंग मटेरियल मिलता है वहाँ पर मिल जाती है, जहाँ पर लेस वगैरह बटन मिलते हैं वहाँ पर भी शॉप पर ही आसानी से मिल जाती है। अब हम अपनी ये नलकियाँ लेंगे और स्लीव्स के पीछे हमने ये पेपर पेस्टिंग को पेस्ट किया है, लेकिन जो हम इसकी सिलाइयाँ लगाएंगे वो इसकी राइट साइड पर लगाएंगे। ये जो हमारे चार धागे हैं इसको हम नीडल में डालेंगे। तो नीडल हमारी सोलह नंबर में ये चार धागे या पांच धागे नहीं चलते हैं, उसके लिए हमें यहाँ पर अट्ठारह नंबर की नीडल यूज़ करनी होगी। तो हमारे पास ये चार लगभग मिलते जुलते कलर की नलकियाँ हैं, तो हम चारों को इसी तरह से यूज़ करेंगे। लेकिन अगर आपके पास एक ही नलकी है तब आप इस तरह से फिरकी में चार अलग अलग फिरकी में धागों को भरने के बाद और चारों धागों को इस तरह से इकट्ठा करने के बाद आप यूज़ कर सकते हैं। तो ये जो हमारी फिरकी है इसको हम एक किसी बर्तन में इस तरह से गिलास में डाल लेंगे और फिर हम नीडल में डाल सकते हैं। इसी तरह से हम अपनी चारों नलकियों को भी गिलास के अंदर डाल लेंगे और गिलास को मैं मशीन के पीछे रख लेती हूँ। चारों धागों को हम इकट्ठा करने के बाद आगे से कट कर लेते हैं तो फिर आसानी से निडल में हमारा धागा डल जाता है। बॉबिन केस को हम थोड़ा सा टाइट करेंगे, नीचे का धागा हमारा थोड़ा टाइट रहता है और ऊपर के धागे को हमें थोड़ा सा लूज़ करना है। और जो मशीन का टाँका है वो हम चार नंबर पर सेट कर लेंगे। और ये जो हमने क्रीज लाइन बनाई थी तो ये हमारे गाइडलाइन का काम करेगी। ये प्रेशर फुट को हम क्रीज लाइन के बराबर में मिला के रखेंगे और यहाँ पर एक सिंगल प्रेशर फुट के गैप से यहाँ पर हमें सिलाइयाँ लगानी है। तो यहाँ पर आप कोई जल्दबाजी नहीं करेंगे, बहुत आराम से ये सिलाइयाँ लगाएंगे। हमारी सभी सिलाइयाँ सीधी आनी चाहिए और बराबर गैप के साथ आनी चाहिए। तो इसी तरह से हम एक एक पैर के गैप से चार सिलाइयाँ लगा लेंगे। मैंने यहाँ कपड़े के नीचे पेपर पेस्टिंग को पेस्ट किया है। इसकी वजह यह है कि जब हम सिंगल कपड़े पर सिलाई लगाते हैं तो हमारे कपड़े में खिंचाव आता है, चाहे हम सिंगल धागे से लगाएं या फिर मोटे धागे से। तो पेपर पेस्टिंग को यूज़ करने से हमारी सिलाइयाँ बहुत ही फिनिशिंग के साथ लगती हैं।
ये चारों सिलाइयाँ हमारी लग गई हैं और इसके बैक साइड में हमने कुर्ती के कलर का धागा यूज़ किया है, जिसकी वजह से हमारी सिलाई का एक एक टाँका अलग अलग नज़र आ रहा है, जो कि देखने पर अच्छा लगता है। अब हम यहाँ पर पलटा पट्टी लगाएंगे। इसको हमने हाफ इंच पहले से फोल्ड कर लिया है। मैं यहाँ पर पलटा और ट्रायंगल दोनों एक साथ अटैच करूँगी। तो हम यहाँ पर पहले आधा या पौना इंच सिलाई मार्जिन के लिए छोड़ देना है, उसके बाद हम ट्रायंगल को रखेंगे। और जो हमने पहले सिलाई लगाई थी उससे लगभग क्वार्टर इंच नीचे यानी एक सिंगल प्रेशर फुट के गैप से हम ये पलटा अटैच करेंगे। तो ये जो सिलाई हमारी लगी है उससे क्वार्टर इंच की दूरी पर हमें ये पलटा अटैच करना है। तो हमें आगे से भी देख लेना है, क्वार्टर इंच का गैप रखना है और पीछे से दोनों साइड से हम इस तरह से गैप को मेंटेन करते हुए चलेंगे तो हमारी सिलाई जो है वो सही आएगी। और जो ट्रायंगल जो हमारी नोक है वो इस सिलाई से मैच हो रही है, तो सभी ट्रायंगल की जो नोक है वो उसी सिलाई से मैच करके लगाएंगे तो सभी ट्रायंगल हमारी एक बराबर हाइट पर लगेंगे, यानी हमारे ट्रायंगल छोटे बड़े नहीं होंगे। तो यहाँ पर नीचे भी हमें एक पैर का गैप रखना है और ट्रायंगल को भी ऊपर लाइन से हमें मिला कर रखना है। तो इसी तरह से हमारे सभी ट्रायंगल एक ही साइज़ के लगेंगे। अब जो एक्स्ट्रा सिलाई मार्जिन है उसको हम थोड़ा थोड़ा सा कट कर लेंगे और हम इसको आयरन करेंगे। आयरन करने से हमारी सिलाइयाँ अच्छे से बैठ जाती हैं और हमारे काम में फिनिशिंग आती है। तो आपको साथ ही साथ आयरन करते जाना है, ऐसा नहीं है कि हम बाद में करेंगे तो बाद में करने से इतनी फिनिशिंग नहीं आती है। जब हम साथ ही साथ आयरन करते हैं तभी हमारे काम में ज़्यादा फिनिशिंग आती है। तो इसको हम पलटे को अंदर की साइड को फोल्ड कर लेंगे और फोल्ड करने के बाद मैं यहाँ पर ग्लू स्टिक यूज़ करूँगी। ये ग्लू स्टिक स्टेशनरी शॉप पर आसानी से मिल जाती है और ये हमारे स्टिचिंग में भी बहुत हेल्प करती है। इनसे हमारा काम इजी हो जाता है और जब हमारा काम इजी हो जाए तो हमें काम करने में भी मज़ा आता है। तो देखिए हमारा ये कपड़ा यहाँ पर पेस्ट हो गया है। अब हम आसानी से यहाँ पर तुरपाई कर सकते हैं। तो स्लीव्स की तुरपाई मैंने कर ली है और मैं आज इसकी स्लीव्स की साइड की फिटिंग की सिलाई भी लगाकर आपको दिखाऊंगी कि हमारे जो ये साइड में रो एजेस होते हैं इसको हमें किस तरह से हाइड करना होता है। तो पहले मैं यहाँ पर सिलाई लगा लेती हूँ, फिर आपको दिखाती हूँ।
तो ये देखिए जो हमारे रो एजेस हैं, जब हम स्लीव्स को पहनते हैं तो ये बाहर की साइड से इस तरह से नज़र आते हैं जो अच्छे नहीं लगते। तो इसको इस तरह से हम दोनों साइड को अंदर की साइड को फोल्ड करेंगे और यहाँ पर हम सिलाई लगा देंगे। इससे हमारे सभी धागे वगैरह और रो एजेस अंदर छुप जाते हैं और हमारी स्लीव्स नीट हो जाती है। अब मैं इसको आपको पहन कर दिखाती हूँ। तो ये है हमारी स्लीव्स की लुक। आपको कैसी लगी आप मुझे कमेंट्स करके ज़रूर बताइएगा। वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक करें, शेयर करें। अगर चैनल पर न्यू है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, साथ ही बेल आइकन को भी प्रेस कर दें जिससे हमारी सभी नई आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। Thank you for watching.